आईए भक्तो आज जानते हैं फालगुन अमस्या की पवरानिक बर्त कता फालगुन महीने में किष्ण पक्ष की अंतिम तिथी को फालगुन अमस्या कहा जाता है हिंदु धर में फालगुन अमस्या का विशेवस महत्वे फालगुन अमस्या को सनिचरी अमस्या भी कहा जाता ह फाल्गु नमस्या के दिन पित्रों को तरपन किया जाता है तथा उनके नाम से दान्ने पुन्ने जैसे काये किये जाते हैं फाल्गु नमस्या के दिन जीवन में सुख समिर्दी तथा शोभाग्य की पराप्ती के लिए बर्त रखे जाते हैं सास्त्रों में फालगुन अमस्या को पित्रों को मुक्ति दिलाने की तिथी माना जाता है फालगुन अमस्या के दिन भगवान सीव की पूजा अर्चना की जाती है और इसी दिन सनी महराज को भी पूजा जाता है हिंदू पंचांग के अनुसार नाया वर्ष चैत के महीने में सुरू होता है और फालगुन के महीने के साथ खत्म हो जाता है फालगुन अमस्या का महत्व एक ही बहुत महत्पूर्ण होती है क्योंकि इसे पित्रों को मोक्ष दिलाने वाली माना जाता है यह अमस्या हिंदू वर्ष की अंतिम अमस्या होती है जो की महा सिवरात्री के बाद आती है कहते हैं कि जो लोग निरंतन हर अमस्या पर सराध नहीं कर पाते हैं यदि वह फाल्गू नमस्या के समय सराध करते हैं तो उन्हें उतना ही पुन्य मिलता है बलकि काल सर्प दोस्क के निवारन के लिए भी फाल्गू नमस्या का विश्यस महत्व होता है फाल्गू नमस्या पर कई धार्मिक तिर्थ अस्थानों पर मेले लगाये जाते हैं और इस दिन गंगा असनान करना बहुत ही सूम माना जाता है क्योंकि ऐसे मानते हैं कि संगम पर देपताओं का निवास होता है वैसे तो फाल्गू नमस्या के दिन चंद्रमा दर्शन नहीं हो पाते हैं परन्तु इसके बाब जूद इस दिन चंद्र देव को यम के साथ साथ सूर्य देव से आसिरबाद पराप्त करने के लिए पूजा अर्चना की जाती है पौरानिक मनेताओं के अनुसार मिर्तु के बाद आत्मा फित लोग पहुँच जाती है और या आत्माओं का एक अस्थाई निवास होता है तथा जब तक उनके भाग्ये का फैसला नहीं हो जाता तब तक उन्हें वहीं रहना परता है और उन्हें कई तरह की पीरा सहनी पर पूर में आद्धी करते हैं ताकि उन्हें सांती एब मुक्ती दिलाई जा सके अमर्श्या बर्द कथा पौरानिक कथा के अनुसार दुर्वासा रिसी के सराप की वज़से इंद्र और अन्य देवता कमजोर हो गए और उन्हें देत्यों से हार पराप्त हुई तब सारे दे जा दी कि वह बेक्तियों के साथ मिलकर छीर सागर का मन्थन करके अमरित निकाले तब सब जब देवताओं नेताओं के साथ संधी कर ली और अमरित निकालने के लिए मन्थन सुरू कर दिया अमरित कुम के निकलते ही देवताओं के इसारों पर इंद्र के पूत्र जयन्त ने अमरित कलस लेकर आकास में उरान भर ली उस समय देत्य गुरू सुक्राचार्ज ने देत्य को आधेश दिया कि वह अमरित वापस लेने के लिए जयन्त का पिचा करे देत्ते ने ऐसा ही किया और जयन्त को राष्टे में ही पकड़ लिया अमरित कलस पर अधिकार जमाने के लिए दोनों तरफ से 12 दिन तक यूद चलता रहा इस यूद के दवरान पित्थिवी के चार अस्थान परियाग राज, हरी द्वार, उजयन तथा नासिक एवं गंगा योमना के संगम पर कुछ अमरित की बूंद गिरे जिससे यह सारे तिर्थ पवित्र हो गए तभी से फालगून अमस्या के दिन इन अस्थानों पर अस्नान करना सुमाना जाता है फालगुन अमर्ष्या के लाव इस दिन भग्मान चंद्रमा और भग्मान का आशिरवाद पराप्त होता है इस दिन अनुष्ठान करने पर पित्रों को मोक्षी पराप्ती होती है इस दिन परिवार को सुख समिर्दी हासिल होती है और कई परकार की बधाओं से मुक्ती मिलती है इस दिन का पुजा अनुष्ठान करने से पच्चो को समिर्जी तथा लंबा जीवन प्राप्त होता है फालगु नमश्या बर्त एवं पुजा विधी फालगु नमश्या के दिन सुबा जल्दी उठकर असनान करने के पहचात सुर्य ये देव को अर्ग दिया जाता है अर्ग देने के पहचात बर्त का संकलफ लिया जाता है फालगु नमश्या के दिन गरीब एवं भूखे वेक्तियों को भोजन कराया जाता है फालगु नमश्या के दिन गरीब लोगों को अनाज, वस्त्र, तील, आमला, कंबल, पलंग, घी, आधी का दान किये जाते हैं जिस जगह पर पित्रों का तस्वीर लगी होती है उस जगह को अच्छी तरह से साफ किया जाता है इसके बाद उस अस्थान पर देशी घी का दीपक जलाया जाता है और पुर्वजों की तस्वीर पर सफेद चंदन का तिलग किया जाता है इसके साथ सफेद फुल भी अरपित किये जाते हैं इस दिन भगवान सीव अगनी देवता और परहामनों को उर्द दाल दही और पूरी के रूप में परसाद अरपन किया जाता है महादेव मंदिल जाकर शिव भगवान को गाय के दूत दही और सहसे अभी सेख किया जाता है तथा काले तिल चढ़ाये जाते हैं फालगो नमश्या के दिन किये जाने वाले उपाय फालगो नमश्या के दिन सिवन चाच छरी मंत्र का पाठ किया जाता है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इस दिन या पाठ करने से सनी के परकोप का भै नहीं रहता है और सारी बधाय दूर हो जाती है सनी महराज को इस दिन नीले रंका वाले अपराजिता फूल चढ़ाये जाते हैं इस दिन काले रंकी बाती और तिल के तेल से साथ दिया जलाया जाता है या उपाय सनी दोस्त को दूर करने के लिए किया जाता है इस दिन समी का विर्च लगाया जाता है और नियमित रूप से उसकी पूजा की जाती है क्योंकि ऐसा मानते हैं कि इस बिर्च से घर का बास्तु दोस ठीक होता है और सनी देव की किरपा बनी रहती है अमस्या के दिन सूर्य अस्त होने के बाद पीपल के पेर के नीचे बैठकर सनी देव का ध्यान किया जाता है और फिर एक दीपक में सर्शो का तेल डाल कर कर दिया जलाया जाता है इस दिन बजरंग बली की पूजा की जाती है और सुन्दर कांड का पाठ किया जाता है तथा हन्वान जी के मंदिल में परसाद आदी चढ़ाया जाता है जोति सास्त्रों के अनुसार सूर को कुंडली में लगन और आरोग्यता का करन माना जाता है इसलिए फालगु नमश्या के दिन सूर्य देव की पूजा करके बिमारियों से मुक्ति पाई जा सकती है जोति सास्त्रों के अनुसार इस दिन सुबह उठकर सूर्य चलिसा का पाठ किया जाना चाहिए और भगवान सूर्य के बार नामों का जाप करने के बाद गी का दीपक जलाना देना चाहिए ऐसा करने से लाप पराप्त होता है इस दिन लान मीठी चीजे का दान भी किया जाता है फाल हो नमस्या के दिन विशेश तोर पर भगवान सीव और सिरी कृष्ण की पूजा की जाती है तो बोलिए एक बार प्रेम शी भगवान शीव की जै सिरी कृष्ण भगवान की जै माता पार्वती की जै